ताज नर्सरी एंड वॉल लेकर आया है रेडीमेड कंपाउंड वॉल, जो आपके खर्चे को करती है आधा, रॉ मटेरियल और फ्री इंस्टॉलेशन के साथ। हमारे यहाँ विभिन्न प्रकार के फूल, फल व शो प्लांट के साथ साथ फार्म हाउस व गार्डन डेवलप किए जाते हैं। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Taj nursery garden and readymade wall. हमारा पता है शुभारंभ लॉन के बाजू में, कुंदिया रोड, बालाघाट।
नगर पालिका परिषद बालाघाट की कमजोर आर्थिक स्थिति को मजबूती देने के लिए नगर पालिका सीएमओ ने सख्त तेवर अपनाए हैं, जिसका असर भी होने लगा है। जहां रविवार को नगर पालिका सीएमओ प्रभारी दिशा डहरिया के निर्देश पर चौबीस लाख पचपन हजार पाँच सौ सत्तासी रुपए के उन सोलह बकायेदारों के नाम सार्वजनिक किए गए, जिनके ऊपर सालों से एक लाख रुपए से अधिक का टैक्स बकाया था।
दो दिन पहले बकायादारों के नाम सार्वजनिक करने की घोषणा की खबर लगते ही दो दर्जन से अधिक बकायादारों ने शनिवार को नगर पालिका पहुंचकर अपना टैक्स जमा कराया। फजीहत के डर से बकायादारों ने एक ही दिन में नगर पालिका के खजाने में चार दशमलव पाँच लाख रुपए टैक्स के रूप में जमा कराया है। गौरतलब है कि नपा बालाघाट की खराब वित्तीय हालत के पीछे बकायादारों द्वारा टैक्स न जमा करना है, जिसके कारण यहां कार्यरत कर्मचारियों को हर बार वेतन के लिए दो तीन महीनों का लंबा इंतजार करना पड़ता है। साथ ही शहर के विकास कार्यालय में भी वित्तीय संकट आड़े आता है। खास बात है कि जिन सोलह बकायादारों, करदाताओं के नाम सार्वजनिक किए गए हैं, उनमें से कई ऐसे भी करदाता हैं जिन्होंने 36 सालों से टैक्स नहीं चुकाया है, तो कुछ बकायादारों ने 29 सालों से कर नहीं चुकाया है। सीएमओ दिशा डहरिया ने बताया कि नपा की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए यह कदम उठाया गया है। इसमें किसी तरह का राजनीतिक या प्रशासनिक दबाव नहीं सहा जाएगा। योजनानुसार नगर पालिका द्वारा शहर के प्रमुख चौक चौराहों पर एक लाख रुपए से अधिक के बकायादारों के नाम सार्वजनिक होते ही शहर में हलचल तेज हो गई है। जानकारी प्रभारी सीएमओ के इस कदम को साहसिक और जरूरी बता रहे हैं। एक तरफ नपा सीएमओ कर वसूली को लेकर सख्त रवैया अपनाए हुए हैं, तो दूसरी तरफ रविवार को बकायादारों के नामों के फ्लैक्स बनकर नगर पालिका को प्राप्त तो हो गए, लेकिन इसके लिए जरूरी लोहे के फ्रेम नहीं मिल सके। सूत्रों के अनुसार नपा ने फ्लैक्स वारासिवनी से प्रकाशित कराया है, जिसके कारण शहर में इससे जुड़ा काम करने वालों ने नपा को फ्रेम उपलब्ध कराने से इनकार कर दिया है। यही वजह रही कि नपा अधिकारियों व कर्मचारियों को देर तक माथापच्ची करनी पड़ी। कर्मचारियों को शहर में लगे पुराने बड़े होर्डिंग्स को हटाकर बकायादारों के नामों का फ्लैक्स लगाना पड़ा। नपा के कर्मचारियों ने नगर पालिका कार्यालय के सामने जिला सहकारी बैंक की दीवार पर, आंबेडकर चौक तथा कालीपुतली चौक स्थित चौपाटी की दीवार पर एक लाख रुपए से अधिक के सोलह बकायादारों के नाम, उनके पते व मोबाइल और बकाया राशि सार्वजनिक की है।
नगर पालिका के राजस्व शाखा के अधिकारियों, कर्मचारियों और शहर के अन्य लोगों का कहना है कि इस कदम से नपा की आर्थिक तंगी दूर होगी। इससे न सिर्फ कर्मचारियों को समय पर वेतन मिल सकेगा बल्कि शहर विकास के कार्यालय में भी रफ्तार आएगी। हालांकि प्रभारी सीएमओ दिशा डहरिया ने बेहद कम समय के कार्यकाल में सख्त फैसले से लंबे समय से चली आ रहे आर्थिक संकट को सुधारने का प्रयास किया है। कई बकायादारों का नाम सार्वजनिक होने से पहले टैक्स चुकाना इस बात को साबित कर रहा है कि फजीहत के डर से अन्य लोग भी अपना टैक्स जमा कराएंगे। जैसे ही नगर पालिका द्वारा बड़े बकायादारों के नाम के फ्लेक्स लगाकर शहर के चौक चौराहों पर सार्वजनिक किए गए, वैसे ही आने जाने वाले लोग एवं राजनीतिक गलियारों में यह चर्चा चलने लगी कि महज यह सोलह ही नाम है क्या बड़े बकायदाओं की, जबकि कुछ लोग तो यह भी कह रहे थे कि इसमें ऐसे कई राजनीति पार्टियों से जुड़े बड़े नाम और चेहरे भी हैं जिनका नाम अभी नहीं आया है और वहां कुछ ही लोगों के नाम नगर पालिका द्वारा सार्वजनिक किया गया है। यह चर्चा देर शाम तक शहर के चौक चौराहों पर चलती रही। जैसे ही नगर पालिका द्वारा बड़े बकायादारों के नाम का फ्लेक्स शहर के चौक चौराहों पर लगाया गया, वैसे ही नगर पालिका के सामने लगाए गए फ्लेक्स को देखकर आने जाने वाले लोगों का वहां स्वत ही फ्लेक्स के सामने सभी बारी बारी से आकर खड़े होकर नाम को पढ़ते रहे और नगर पालिका के सामने लोगों का जमावड़ा लग गया। लग गया।
क्यों पूरे बालाघाट में इतनी सोलह ही बहुत कम लोग हैं यार।
वही मैंने बोला इतने ही है।
तो ये भी बकायदार है।